Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को like, subscribe and share ज़रूर करें। आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, इससे मैं जो भी वीडियो डालूँगी उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएगी। तो चलिए शुरू कर आज की वीडियो। आज हम बनाएँगे मलाई से बिल्कुल घर का प्योर घी और उसी मलाई से बची हुई खुरचन से हम बनाएँगे घर में बिल्कुल प्योर मावा और मावे की हम बनाएँगे कलाकंद, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, बिल्कुल बाज़ार जैसी। और और बिना मशीन के यहाँ पर कोई मशीन नहीं यूज़ कर रहे हैं हम, बिल्कुल सिंपल तरीके से मलाई से आज हम बनाएँगे घी बिल्कुल प्योर। तो चलिए शुरू करते हैं। मलाई से घी बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर लेनी है एक कढ़ाई। कढ़ाई यहाँ पर हमें बिल्कुल मोटे तले की लेनी है, जो मोटी हो नीचे से, ताकि हमारी मलाई जले ना। तो अब हमें यहाँ पर डाल देनी है मलाई अपनी, जो हमने स्टोर करके रखी हुई थी। अभी सर्दी है तो मैंने यहाँ पर एक हफ़्ते की मलाई ली है। आप गर्मियों में अगर इस तरह से बनाएँगे तो आप उसको फ्रीजर में स्टोर करके रखें। मैंने यहाँ पर चार पाँच दिन की मलाई ली है। आप इसको स्टोर करके दस पंद्रह दिन के लिए भी रख सकते हैं फ्रीजर में, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है ये। तो इस तरह से हम इसको यूज कर सकते हैं। अब हमें इसको बिल्कुल गैस की फ्लेम को हाई कर देना है और इसको लगातार चलाते जाना है। हमें यहाँ पर बिल्कुल भी हाथ को नहीं रोकना है, लगातार हमें चलाते जाना है। ये देखिए दस पंद्रह मिनट बाद चलाते चलाते हमारी जो मलाई है बिल्कुल इस तरह से गाढ़ी हो जाएगी। तो अब हम जब इसको चलाते जाएंगे दस पंद्रह मिनट तक, तो अब हमारा घी निकलना भी शुरू हो जाएगा धीरे धीरे। ये देखिए इसमें से हमारा घी निकलना धीरे धीरे शुरू हो चुका है। आप जो इसमें से एक मावा निकलेगा आप उसको फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं, किसी और चीज़ में भी आप उसे यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए इसको हमें यहाँ पर बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं जलाना है, मतलब कि ज़्यादा नहीं पकाना है, बिल्कुल इसको लाइट ही रखना है हमें। ये देखिए इस तरह का कलर रखना है, बिल्कुल मतलब कि लाइट ब्राउन रखना है यहाँ पे, ज़्यादा बिल्कुल बादामी नहीं करना है, नहीं तो हमारी बर्फ़ी का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। और ये देखिए इस तरह से बिल्कुल लाइट गोल्डन हो चुकी है जो हमारा मावा है, और हमारा घी भी बिल्कुल निकल के तैयार हो चुका है। ये देखिए इस तरह से हमें निकाल लेना है। अब हम यहाँ पर एक बर्तन लेंगे और उस पर छलनी रखेंगे और थोड़ा थोड़ा करके हम यहाँ पर डालते जाएंगे। ये बहुत गर्म है तो आप थोड़ा थोड़ा करके डालें ताकि हमारा घी अच्छे से निकल जाए। हम यहाँ पर इसको ज़्यादा नहीं पका रहे हैं क्योंकि हमें यहाँ पर इसकी कलाकंद की बर्फ़ी बनानी है। तो इस तरह से अगर आपको बर्फ़ी नहीं बनानी है तो आप इसको अच्छे से और पका करके बिल्कुल सिर्फ़ घी निकालना हो तो आप इसको और पकाना अच्छे से बिल्कुल जब तक ये लाइट डार्क ब्राउन ना हो जाए। तो हम यहाँ पर बर्फ़ी बनाएँगे इसकी, कलाकंद की तो इसीलिए हम इसको लाइट हमने इसको रखा है। हमने इसको ज़्यादा नहीं पकाया है। अब इस तरह से इसको दबा करके हमें इसका सारा घी निकाल लेना, अच्छे से निचोड़ लेना बिल्कुल। इसके अंदर हमारा बहुत घी रह जाता है। तो इस तरह से हमें निचोड़ लेना है और बिल्कुल घर का प्योर घी आपका बन करके तैयार हो चुका है। आप हमेशा इस तरह से निकालें जब भी आपकी मलाई इकट्ठी हो जाए। तो ये देखिए, बिल्कुल हमारा शुद्ध प्योर देसी घी निकल चुका है। अब हमें वापस से कढ़ाई रख देनी है और जो हमारा मावा निकला है उसको हमें इसमें डाल देना है। ये देखिए, इस तरह से हमें चलाते जाना है, इसको अच्छे से फैला लेना है। अब हमें यहाँ पर डालनी है चीनी। चीनी आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हो, आप कम ज़्यादा जितनी आपको खानी हो। मैं यहाँ पर एक कटोरी डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हो। इसको डालने के बाद हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हमें यहाँ पर डाल लेना है एक गिलास के करीब दूध। मैं यहाँ पर एक गिलास दूध डाल दूँगी। एक गिलास दूध डालने के बाद हमें इसको अच्छे से मिक्स करते जाना है, लगातार से चलाते जाना है। ये देखिए इस तरह से हमें बिल्कुल भी नहीं रोकना है हाथ को, कंटिन्यू हमें इस तरह से चलाते जाना है। बिल्कुल बाज़ार जैसा हमारा कलाकंद बन करके तैयार हो जाएगा। आप इसे व्रत में भी खा सकते हो, बिल्कुल प्योर है ये, इसमें कोई हमने यहाँ पर मैदा वगैरह कोई यूज़ नहीं करी है। बिल्कुल दूध और मावे की हमारी बहुत ही बढ़िया milk cake बन करके तैयार होएगा, बिल्कुल बाज़ार जैसा। तो ये देखिए इस तरह से चलाते जाएँगे हम कंटिन्यू, और जब तक कि यह गाढ़ा ना हो जाए तब तक हमें इसको अच्छे से पका लेना है। अब हमारी चीनी भी इसमें अच्छे से मिक्स हो चुकी है और इसको कंटिन्यू में दस पंद्रह मिनट तक इसी तरह से चलाते जाना है। तो ये देखिए आप बिल्कुल बबल्स आ चुके हैं, मतलब मतलब पकने को हो चुका है, बिल्कुल तैयार है। बस दो मिनट और हमें इसको चलाना है। तो ये देखिए बिल्कुल बाज़ार जैसा कलाकंद हमारा घर पर ही आसानी से बन करके तैयार हो जाएगा। यहाँ पे हमें बिल्कुल भी कुछ नहीं खर्च करना पड़ा अलग से, हमारी मलाई से ही हमने यहाँ पर बिल्कुल बढ़िया कलाकंद बना करके तैयार कर लेना है। तो ये देखिए इस तरह से अब हमें इसको चलाते जाना है और यहाँ पर हमारा ये जो है कलाकंद बिल्कुल बन करके तैयार है। अब ये गाढ़ा हो चुका है, इसने कढ़ाई से बिल्कुल अलग होता जा रहा है। इसकी पहचान यही है कि जब ये बिल्कुल कढ़ाई को छोड़ दे तो समझ लेना कि ये अच्छे से बन गया है। तो ये देखिए धीरे धीरे ये बिल्कुल गाढ़ा होता जा रहा है और हमें इसको इकट्ठा करते जाना है और चलाते जाना है। इसी तरह से हमें दो तीन मिनट के लिए और इसको पका लेना है ताकि हमारा कलाकंद अच्छे से पक जाए और बाद में अच्छे से जम जाए। तो ये देखिए इस तरह से हमें इसको दो मिनट के लिए चलाते जाना है, बिल्कुल इसको गाढ़ा कर लेना है हमें। इसी तरह से हम करते जाएंगे।
तो अब हमें यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर देना है और हमें यहाँ पर एक प्लेट ले लेनी है। कोई भी आप ले सकते हो यहाँ पर, मैंने स्टील के लिए। तो अब हम यहाँ पर एक चम्मच घी डालेंगे और इसको अच्छे से ग्रीस कर लेंगे, लगा लेंगे प्लेट पर ताकि हमारा जो milk cake है वो अच्छे से निकल आए। तो चलिए मैंने यहाँ पर अच्छे से घी को लगा लिया है। अब हम यहाँ पर जो हमने बना के रखा है कलाकंद का पेस्ट वो डालेंगे यहाँ पर हम। थोड़ा थोड़ा करके हम डालते जाएँगे यहाँ पर। अभी बहुत गर्म है तो इसीलिए हमें थोड़ा थोड़ा करके आराम से डालना है। तो इस तरह से मैं यहाँ पर सारा डाल लेंगे। ये बिल्कुल दानेदार बनेगा, बिल्कुल बाज़ार जैसा। जब आप खाएँगे तो आप पता ही नहीं कर पाएँगे कि आपने ये इतनी आसानी से बनाया और टेस्ट इसका बिल्कुल कलाकंद जैसा आएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है ये। तो ये देखिए इस तरह से अब हमें चम्मच की मदद से इसको फैला लेना है। इस तरह से हमें चिकना कर लेना है इसको फैला करके। ये देखिए चारों तरफ़ हमें इसको इस तरह से चम्मच की मदद से सेट कर लेना है। इस तरह से हम सेट कर लेंगे। अब मैं यहाँ पर इस तरह से पलटे की मदद से इसको बिल्कुल चिकना कर लेंगे। ये देखिए कितना सुंदर कलर आया है, बिल्कुल बादामी। तो हम इसको 10-15 मिनट के लिए अब रख देते हैं, तब तक ये ठंडा होता है। इसको मैंने अभी फ्रीजर में रख दिया है, आप बाहर भी रख सकते हो। तब तक हमारा वो कलाकंद सेट हो रहा है, तब तक हम यहाँ पर काजू ले लेते हैं, इसको थोड़ा सा हम कूट लेते हैं। इसको हमें यहाँ पर ज़्यादा नहीं कूटना है, बिल्कुल रफली थोड़ा मोटा मोटा ही रखना है। ये देखिए इस तरह से हमें यहाँ पर बिल्कुल बारीक नहीं करना है। मैं गार्निश करने के लिए यहाँ पर काजू ले रही हूँ, आप कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हो जो आपको पसंद हो। तो अब इस पर डाल देंगे हम यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके चारों तरफ फैला लेंगे। अब हमारी बर्फ़ी बिल्कुल सेट हो चुकी है। तो इस तरह से मैंने काजू को चारों तरफ लगा लिया है। आप चाहे तो पीस कट करने के बाद बाद में गार्निश कर सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पर पहले ही कर ली है। तो ये देखिए अब मैंने सभी को डाल दिया है। अब हम यहाँ पर एक नाइफ़ लेंगे, नाइफ़ की मदद से अब हम इसको कट करेंगे यहाँ पर। तो मैंने इसको फ्रीजर में रख दिया था और मैं इसको फ्रीजर में रख कर भूल गई। पंद्रह बीस मिनट बाद याद आया तो यह बहुत ही टाइट हो गया था। आप इसको नॉर्मल टेम्परेचर पे भी रख सकते हो। पंद्रह बीस मिनट में ये बाहर ही आसानी से सेट हो जाता है। तो मैंने इसको फ्रीजर में रख दिया था और ये बहुत ही जल्दी सेट हो जाती है। अब इसको हम पीसेस कट कर लेते हैं। आप यहाँ पर अपनी पसंद की कोई भी शेप दे सकते हो जो आपको पसंद हो। तो मैं इस तरह से शेप दे रही हूँ।
तो हाँ ये देखिए हमारा बिल्कुल घर पर बाज़ार जैसा कलाकंद बन बन करके तैयार है। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार। ये देखिए, बहुत ही दानेदार बना है। इसका टेस्ट बिल्कुल कलाकंद जैसा है। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मैंने यहाँ पर सभी पीसेस को कट करके रख लिया है। तो ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है। बिल्कुल अंदर से सॉफ्ट है। बिल्कुल मुँह में डालते ही एकदम से घुल जाएगा, इतना सॉफ्ट बना है। देखिए मैं आपको तोड़ कर दिखा देती हूँ। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।